हे गाइस, इस video में मैं आप सभी को ओप्पो डिवाइस के गैलरी सेटिंग्स के बारे में बताने वाला हूं। अब आपके पास ओप्पो ए सिक्स हो, ओप्पो रेनो हो या ओप्पो का कोई सा भी डिवाइस हो, उसके गैलरी के सेटिंग्स के बारे में मैं आप सभी को बताने वाला हूं। सो gallery setting हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो इस वीडियो को लास्ट तक आप देख सकते हैं क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजफुल होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। हे गाइस, पोको या पोको डिवाइस हो या लाइक यहाँ पे ओप्पो हो या redmi सिक्स ए हो या फिर redmi का कोई भी डिवाइस हो या realme हो, इन सभी के गैलरी सेटिंग्स बिल्कुल सेम होते हैं। बस जो फीचर आगे दिया रहता है वो कभी-कभी फीचर्स नीचे चला जाता है, जो फीचर्स ऊपर होता है वो फीचर्स नीचे चला जाता है। सो यही सभी लाइक यहाँ पे मिसअंडरस्टैंडिंग होती है, कह सकते हैं। यहाँ पे सेटिंग्स थोड़े बहुत मिस हो जाते हैं जिसकी वजह से हम कंफ्यूज रहते हैं। सो यहाँ पे सबसे पहले हम अपना Gallery open करते हैं, देन इसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो हम सेटिंग्स में आ जाते हैं। एंड सेटिंग्स में आने के बाद आप देखेंगे तो ये जो जितने भी सेटिंग्स दिखाई दे रहे हैं, ये सेटिंग्स आपके पोको में भी होंगे, ओप्पो में भी होंगे एंड वीवो में भी होंगे या realme भी होंगे, मतलब किसी भी हर डिवाइस में यही सेटिंग्स होते हैं। बस ये ऊपर नीचे हो जाते हैं जिसकी वजह से हम कंफ्यूज हो जाते हैं। सो, इसके लिए सबसे पहले आप जैसे आप अपना सेटिंग ओपन करेंगे तो देखिए व्यू हाइडन एल्बम का जो सेटिंग होता है वो हर एक डिवाइस में दिया रहता है। अब आप बस आपको ढूंढना है कि वो आखिर कहाँ पर है, तो आप नीचे में जाकर सबसे देख सकते हैं एंड ऊपर में जाकर देख सकते हैं। सो, यहाँ पे अगर आपके मोबाइल फ़ोन में कोई अपडेट आया हुआ है तो अपडेट के बाद भी आपका सेटिंग चेंज हो जाता है, तो आप इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि अगर आपके मोबाइल फ़ोन में कोई अपडेट आया है तो इसको भी पहले चेक कर लीजिएगा। सो यहाँ पे व्यू हाइडन एल्बम पर अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ से आप अपने जितने भी हाइडन एल्बम हैं उनको लाइक चेक कर सकते हैं, उनको देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जैसे आपने कोई हाइडन एल्बम क्रिएट किया है तो ईजिली आप यहाँ से आकर उन्हें देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे शो इच स्लाइड फोर का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप इसमें एक टाइमर सेट कर सकते हैं सेकंड के हिसाब से, जिससे कि आप पिक्चर क्लिक करते वक्त वॉल्यूम बटन को क्लिक करते हैं तो वहाँ पे जो टाइमिंग लगता है थ्री सेकंड्स का, उसको आप यहाँ से आके इंक्रीज कर सकते हैं ताकि आप एक अच्छे से प्रिपेयर हो जाएं पिक्चर क्लिक करने के लिए। सो इसके बाद यहाँ पे देखिए तो नीचे में आपको एक ऑप्शन मिलेगा ट्रैशबिन का, जो लाइक इंपॉर्टेंट सेटिंग्स हैं या जो बेसिक सेटिंग्स है या कह सकते हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए, वही मैं आप सभी को लाइक डिस्क्राइब कर रहा हूँ, क्योंकि आप सभी को, क्योंकि हर किसी के मोबाइल फ़ोन में ये ऑप्शन होते हैं एंड हमें इसका यूज़ करना आना चाहिए। तो ये जो ट्रांसबिन वाला आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इससे आप क्या कर सकते हो, इससे आप ये कर सकते हो कि यहाँ से जितने भी आपके पिक्चर्स डिलीट हुए हैं आप उनको रीस्टोर कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे मैंने इस पिक्चर को डिलीट कर दिया है एंड जैसे मैं इस रीस्टोर बटन पर क्लिक करूँगा ये पिक्चर ईजिली रीस्टोर हो जाएगा। सो इसी तरीके से कुछ आप अपने डिलीट पिक्चर्स को रीस्टोर कर सकते हो बहुत ही आसानी से, एंड चाहो तो इसे परमानेंटली डिलीट भी कर सकते हो। एंड गाइस नीचे में ऑप्शन मिलता है feedback का। इससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि gallery setting kaya hota hai, इसके मतलब इस पर फुल डिटेल्स के साथ हर एक डिवाइस के लिए एंड लाइक शुरू से लेके अंत तक कह सकते हैं कि एल्बम बनाने से, मतलब बेसिक से लेके एकदम से लाइक कह सकते हैं कॉम्पिटेटिव तक मैंने आप सभी के लिए सेटिंग्स के बारे में एक्सप्लेन करके रखा है, डिस्क्राइब करके रखा है। तो उन वीडियोस का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देना चाहूँगा, आप जाके एक बार ज़रूर उन्हें देख लीजिएगा ताकि आपके पास कोई भी डिवाइस हो तो आपको दिक्कत ना आए। एंड इसी के साथ साथ मैंने एक वीडियो और बनाया है जिसमें कि मैंने आप सभी को बताया है कि अगर आपका Gallery open नहीं हो रहा है तो आप उसको कैसे ओपन कर सकते हैं। कुछ फ़ोटो शो हो रहे हैं और कुछ फ़ोटो शो नहीं हो रहे हैं तो आप उनको कैसे फुल टू फुल शो करा सकते हैं। Then इसके बाद अगर आपके कैमरा में कोई प्रॉब्लम आ गया है मोबाइल फ़ोन के एंड अगर आपका कैमरा सही से वर्क नहीं कर रहा है तो आप इसके सेटिंग को कैसे कर सकते हैं, इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया है। तो इन सभी वीडियोस का लिंक मैं आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप ये यूट्यूब पर खुद जाकर सर्च कर सकते हो, what is camera setting Santosh time, what is gallery setting Santosh time. अगर आप ये सर्च करेंगे तो, अ, सर्च करोगे तो आपको मेरा वीडियो मिल जाएगा, आप जाके देख लीजिएगा। सो, बात करते हैं feedback की। तो इस feedback का यूज़ बस इतना ही होता है कि जो feedback होता है इससे आप अपने किसी भी प्रॉब्लम को फिक्स करा सकते हो। जैसे कि यहाँ पे आपको गैलरी का कोई सेटिंग नहीं मिल रहा है तो आप feedback में जाके आप इनको feedback दे सकते हो कि हमें गैलरी का ये सेटिंग नहीं मिल रहा है। आपको यहाँ पे कोई एक स्क्रीनशॉट अटैच कर देना है एंड इसके बाद आप यहाँ पे सबमिट या सेंड कर सकते हैं। इससे आपका लाइक गैलरी का जो भी सेटिंग मिसिंग होगा वो मिल जाएगा। आप जो सेटिंग ऐड करना चाहते हैं इजीली ऐड करा देंगे अगर उसका डिमांड ज़्यादा होता है तो। सो, इसी तरीके से आप feedback का यूज़ कर सकते हैं। एंड अगर आप प्राइवेसी एंड पॉलिसी को पढ़ना चाहते हैं इनके तो आप पढ़ सकते हैं। सो गाइस यही था आज के वीडियो एंड I hope कि वीडियो आप सभी को बहुत ही अच्छा लगा हो। Then video अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा क्योंकि हम बहुत ही करीब है 15,000 सब्सक्राइबर्स के। एंड गाइस यहाँ पे मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट ज़रूर करना चाहूँगा कि इस वीडियो को आप किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे शेयर कर सकते हैं। इसके लिए आपको कोई भी पैसा नहीं पे करना पड़ेगा। हमारे चैनल पे सभी चीज़ें फ्री ऑफ the cost है। अब सोशल मीडिया की बात करें तो आप WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, M X Takata, Josh app, Moj Lite, जैसा कि इतने सारे एप्लीकेशन से आप इन पे हमारे वीडियोस को शेयर कर सकते हैं। मैं इसके लिए आप सभी से कुछ भी नहीं कहने वाला, तो आप चाहें तो इन्हें शेयर कर सकते हैं। Thank you guys, thanks for your watching, love you all. मिलता है अगले वीडियो।